परम सनमानियो गुरूरू गुरू खाल्चा सा संगजी वाहे गुरूजी का खाल्चा वाहे गुरूजी की फते नदोन दी फते प्राप्त करके गुरूजी ने बड़ा अनाधितार्ण कीता ते फेर शीरी गुर तेग भादर जी देश पुत्तर शीरी अनांदपुर सहा वेच परवेश कर गए गुरु जी दा आउना सुन के नगर दे लोग देल वेच बहुत परसान होए गुरु जी नुँ अगे होके लैन वास्ते बड़े आदर नाळ आके मिले नगर वेच अनेग प्रकार दे मंगलां दी रचना कर दे सन अते फुलां दी वर्खा कर रहे सन कई दिन बितन तों बार माता जीतो जीनु गुरु जीने विशाल सने मर होके खड़े होयानु वेख्या मान विच कामना सहित जानके उस समय बोले कारवाण दा की हाल है आप जी दी की अभी लाशा है अपना मनौरत दसो होन जो भी चौदे हो जिस वास्ते आए हो ते होन लाज सहित खड़े हो माता जीतो जीने हाथ जोड़के बंदना करके कहा हे प्रभु अंतरजम्मी जी तुसी जगत गुरु हो ते सब दे दिलानियां जान दे हो चारे चकानियां संकतां चेतवे जोवी चौदियां हन पौधियां हन समुंदर दे आंथ तक जिन्नी भी तरती है सारे तो अड़े चरना नूं पूई दे हन बेनास पुत्तर दे अनाद नहीं है कारसोनस मान है पुत्तर जिमें दीवेदा परकाश हुनदा है इस तरह बुद्धीवान केंदे हन सूरज देन समय परकाश करदा है ता सारा जग सुख पोंदा है राददा दीपक चांद है हनेरे अते दूर करदा है किरपानेधान गुरुजी ने कहा सिक संतां दी सेवा करो ते अहंकार शड़के कई परकार दे पोजन देो साथ संकत पासों सब काम नावा पूरियां हो जान गियां दो लोकां दे अनाद प्राप्त करोगे जे खुशी नाव सेवा करोगे ए सुनके कम मानलेया ते नमस्कार करके चले गए पोजन वास्ते बहुत प्रकादी त्यारी करवाई जेड़े वी संत सिक गुरुजी दे पास आके रेंदे सान और नू पोजन शकाके द्रिप्त करदे सान ते मन विट्स पुत्तर दी कामनात अरके सत्गुरु जी नू परसंद करदे सा नेत नमीस एक संगत मगवा के ओना दे चर्नतों देशान ते हाथ वेच पका लाके ओनानू सोख देन वास्ते हवा चाल देशान एस परकार दी माता जीतो जी ने बहुत सेवा किती सारे सुखानू देन वाले सत्गुरु जी एहे वेख के बहुत ही प्रसंद होई कुझी ही दिना बाद माता जीतो जी दी ओनाने कामना पूरी किती माता जीतो जी गर्ब तार्ण करके बहुत परसंद होई पती देव दी सेवा सफल होई एस परकार परसंद चेत रहके नो महिने पूरे हो गए परवार बहुत परसंद होया पुत्तर सहित इंतियार कर दिया पारी उत्सव हया चेत सुधी सत्मी थेतनू मंगलवार आया स्तारां सो संताली सम्वतनू अनांदशा आगया पले लगन ते उच्चे ग्रह सहत सोख पाके स्पुतर दा जनम हया बहुत दीप माला कीती गई बहुत मांगते सोणद्यां ही दान ल्यान वासते दोड़े आये दरवाजे उते वड़िपी इल्ला गई ते मांगते बहुत तान पार है सन सोटी वंश दी सारी रिती कैके करवाई गई नदाउन दी दूसरी जांग वेच गुरु जी विजय प्राप्त करके आये सन फिर दूसरे इस पुतर दा जनम होया ते बहुत वाजे वजय गुरु जी ने फिर इस पुतर दा नाम रखन बारे विचार कीती फिर गुरु जी ने आपने इस पुतर दा नाम जुजार सिंग रख्या जेडा सुखा दे करवेच परसिद्ध हो गया जुज आर संग नाम तरके परवार बहुत परसान होया ओदर सहब जादा अजीज संग जी खेड़ दे सन ता आउना दे पाई होई ग्याने खड़क दे सन साथगुर जी दे कारविच दो सहब जाद्यानो माता गुजरी जी चेत वेच परसान होके वेख दे सन गुरुजी दे दोमेस पुत्रां दे संगतां दर्शन करंते बंदना करदियां सन हास दे हसों दे लीला करदे सन नाल दे दास अनेक तरा नाल सतकार करदे सन शीरी अनानदपुर सहब जेड़े भी मनुख बेमुख होंदे सन और गुरुजी दी महिमानों नहीं जान दे सन हेरदे वेच डातार के गवार पैड़ी मत तार्न करदे सी ते शीर नुछड़ के पाज़ जान दे सन जेड़े शीरी अनानदपुर सहम नुछड़ के चले गई सन ओनानु सब थामाते दुख ही प्रप्त होया किसे ने भी ओना दा सन्मान ना किता और पुखे प्यासे रह के बहुत दुखी होय जेड़े शेर तो पाज़ गई सन और पुखे मरदे दुवारा आगे देन प्रती देन गुरुजी दा बहुत बहुत परताव दा गया ते गुरुजी दे दोशियां दा नाश हो गया इस परकार गुरुजी ने अपने तेज नू टकाया सारे राजयां दे मान वेच डारुत पन होया सिक संगत सदा बहुत वद्धी जंदी सी साथ गुरुजी दे ओ सुखदायक दर्शन कर दे सन जिस परकार माता जीतो जी साथ संगदी सेवा कर दे सन उस परकार ही सिक संगत नू वड़ी पावनातार के पोजन बस्तर दे सन मिठे लून वाले खटे स्वात सहत बने होय जावल सबजी सहत दे सन वेच मेवे पाके पवित्तर कर दे सन फेर आई होई सेक्संगतनों पोजन्च कोंदेशन आपने चेत्वेच गुरुजी दी परसनता चोंदेशन ते सदा आपने मांदी गतीनों सनेमर राखदेशन नंग्यानों वेक के वस्तर देंदेशन एस तरह सेक्संगतना दी सेवा करतेशन गुरुजी दी मूर्ती सदा हर्दे वेच द्रेड तौर ते वस्दी सी देन रात साथगुरुजी नाल प्रेंवद्या सी गुरुजी दे दर्शना दी लालसा बहुत रिंदी सी ते माता जी सेवा कर दे किसे परकार आलस नहीं सी कर दे गुरु जी माता जीतो जी दी सेवा ते बहुत खोशन देशान ते ओना ते बक्षिशा कर देशान गुरु जी ने माता जीतो जी दी दूसरे स्पुत्र वास्ते कामना जानी ते माता जीतो जीनू बहुत प्रसनता बक्षी ते ओस समय ओना दा मनोरत सफल कर देटा मादा जीतो जी दूसरी वार गर बती हो गए ते ओना ने मन विच उत्तम अनंध तार्ण कीता सहभजादा जुजार सिंग बड़े सुंदर शोब दे सन पैरान दे बल पाके खेड़े फिर दे सन जवाहर जड़े जड़व गयने बोंदे सन जाद वेड़े विच दोड़ दे सन ता गयने चंगी तरा शब्द कर दे सन दूसरे सहभजादे अजी सेंग जी खेड़ दे फिर दे सन दास दासयानू नाल रख दे सन कदी कदी दोमे परा मिल के खेड़ दे सन सारा स्रीर सुन्दरता पर पूर सी एक दिलावर खांप ठांड सी ओपंज हजारी ओदे वड़ा सी गुरु जिदे जासनों सुनके ओबरदास्त ना कर सकया ताद उसने कहा मैं फौज पे जांगा एस तरह कहा के बहुत त्यारी कीती बहुत समझे आके अपने पुतरनों पे जा हजारा सूर पीरांदी सैना लाएके जाओ ते लड़ाई करके अनांद पुरनों मार लो जे ओह बहुत तांदेन तांद लाएके ओस समय छड़ के आगयाओ नईता पारियोद करो अपने पिता पासों सुनके खान जादा त्यार हो गया उसने अपनी सैना विच बहुत गोली बरूद वरताया ते चोण चोण के योदे कठे कीते नगारे विजोंदा फिर चल पया ते शिरिया नंत पुरसा हवाले रा विच अपने पैरतरे पावोसपा से चल पया दलावरखा वड़ी सैना लेके आया केंदा सी सारे पहाडी राजय पसों तान लेना है गुरुजी वल पहला अपने पुत्रनों पे जया एदरों पाव गुरुजी वलों सारा अंदे जोर दा पता लग जाएगा इस परकार देलवे छंकार तार्न किता अपने पुत्रनों पेला पे जया अनदपुर जाके रासमे लड़ाई करो सारे एको बार हमला करो एसला करके पठान पुत्र महान सैना लेके कोड़ेते स्वार हो गया नदी तो पारुसदा डेरा सी रात पै गई गई अनदपुर आया ते उत्थे पॉंच गया जित्थे गुरुजी दा द्रवाजा शोब रहा सी उत्थो एक आलम गुरुजी दे पास गया ते जाके चर्न बंदना किती गुरुजी ने आलम नों पुछेया की गल है आलम ने खड़े होके हाथ जोड़के कहा हे प्रभुजी तुरकादा दा लाया है ओ अनांदपुर साहविच प्रवेश करना चौँदे हन सारे नदी दे पार खड़े हन आपने सूर्भीरा नों हुकम देओ तांके हो युद करन वास्ते सुचेत हो जान साथ गुरुजी ने त्रोंत मोक्तों फरमाया कुछ मनुखा नों पेज़के सारे नों जगा देओ रंजीत नगारा वज़ा के सारी फाज त्यार हो गई ते मुखी योदे सब चल पए शीर गुरुजी ने एक होर मनुखनों पेज़या ते सारी सैना नों समझाया दुष्टा नों अगे चल के रोको गोडियां मारो ते जंग वड़े सांते मचाओ पावशैरों बार दूर अगे चले जाओ एक ठंड़ दा समा सी ते वड़ा पाला पैर रहा सी जाल दे पास खड़े वेरी पिंगलियां मांग हो रहे सन ओना दे हाथ पैर सुन हो के बे जान हो गे सन शस्तर उठा के हथा विच फड़ नहीं सकदे सन दूसरा गुरुजी दे दालदा वड़ा शोर मचाई सी इके वार वड़ा जोर पैगया पैपित हो के जेत हुंदी ना समझी फजूल विच सारे न नुकसान हो जाएगा दिलावर खादे पुतर पास इस तरह डार के सला देन वास्ते बोले गुरुजी नाल जंक करना चंगा नहीं होन इंज पता लगदा है के होन मरना पवेगा पाले नाल सरीर सोन होए हन उच्चे करके शस्तर भी नहीं उठदे हन जिस समय नदी विच वड़ांगे मारन तो बिना ही सारे सूरबीर मर जानगे फजूल विच क्यों प्राण देंदे हो ओद्रों महान से ना पोंच गई है जेड़े बड़ी उच्ची-उची पुकार रहे हन कौन जानदा है के ओना दी गिंटी किने हजार है साड़े हथे आर खोलेंगे जे सामना करोगे ता मार लेंगे ते नो फिर सारे अंजान केंगे जेड़े फजूल विच आपने प्राण दे देंगे खानना ने मिलके दिलावर खादे पुत्तर नो समझाया ओ गुरु जी नो बड़ा सूर्वीर समझ के देले विच डार गया फिर नदी दे किनारे ही खड़ा रहा ते आपने पैरा नो जाल वेच ना पाया गुरु जी दे बड़े परताब नो समझेया लड़ाई छाड़ दती के जेत दी कोई आस नहीं है शस्तर चलोन तो बगैर ही हिरनावांग ड्राकल बन गे महामुरक कायर हिरनावांग पाज चले गुरु जी जंग विच जद आप ओन गे तां दसो ऐसा केड़ा योदा है जड़ा बीरता तारके खड़ा रहे तिखे तीर शड़के सानु जेत लेंगे तुरकां दे सूर में इस्तर डर्दे होए सारे पज गए खाना दे सवा विच एक हुसैन नामदा गुलाम रेंदा सी ओ दिलावर पठान दे पास अपनी शक्ती दियां डिंगा मारन लगा बहुत हंकार करदा सी ते बोल्दा सी मैं गुरु जी नो जेत लवाँगा कोणया ते सवार होके नगारे वजा के चल पया शिरी अनंद पुर साह विच शिरी गुरु जी विशाल अनंद विच रह रहे सन जाद पठान पुत्तर ने पाव दिलावर दे पुत्तर बड़ा उच्ची हो रहा महांशोर सुनया सी ता ओह कायर होके पलान पेंड बेच पाज गया सी दूर दूर तक वेखके दिवान नंद चंद बहुत सैना लाके योद वास्ते खड़ा हो गया सी सोनी जंग देन वास्ते वैरी दी बहुत उड़ी किती सी सैना दियां लेना बना के वैरी नू अगाउं लेन गये सन जादे सुनया के पठान पाजगे हन ताद महान विजे प्राप्त कीती ते नगारे वजा के जित दा अनद लेया बहुत बंदूका शड़ीयां जिना दी वाज बहुत दूर दूर तक गई फिर सारे बहुत गाज़िदे होए शिरियनांद पुर साहब नू वापस आ गए शिरियनांद पुर साहब विच इस तरह वड़ा अनद होया दिवान विच दिवान नू प्रभु जिने इस तरह समझाया ओदर पठान दिलावर्दा गुलाम सैना जोड के आ रहा है जिस दा नाम हुसैन है ते उसने अपने वड़े परता अपनू जणाया है पहला चलके अवान पेंड लुटेया कोई भी समझे ना होया ता जांक करके सब नू कुटेया पेंड दे सारे कराना समान खोलेया बहुत हंकार करके अपनी ताकत नू जणाया फिर डड़ वालीयनू जुद करके जितेया फिर हुसैनी पैडी निती करके जुलम करन लगा कई पहाडी राजे मेल वास्ते पास होंदे सन सारे आपासो तान लेके दंड वसूल करता सी कई पहाडी राजें दे पुतर कैद की ते बहुत तान देओ गे तान छटांगा वनानू सुना ज़ता किरपाल कटोचिया ते पीमचंद कहलू रिया उसनू वड़ा ताकतवार समझ के उपहार दे दे के मिले विशाल दून देविच प्रवेश करके बहुत लोटमार कीती सारे कायर बहुत डर गए ते किसने भी जांगना गीती बहुत आनाज खोखो के स्याना विच वणड दता पर हिरदे विच पूरण गुरु जीदा प्रवाब ना समझया जेडा खोटा कारज करदा सी उसनों विचार के ना वेख्या विशाल मुरक आत्मा गुलामा दी बुद्धी रखनवाडा सी बिना इर्खा करन देवि कईया नाड उपदर कीते किसे विपहाडिया नू औना नू मारन लई क्रोध ना आया अनेका ही हाथ विच उपहार लेके उसनों आके हाथ जोड के मिले कई पाज़ान दे सन ते कई बेंती करके पेटा लेके मिल दे सन इस परकार उस दून विच बहुत जोर पाया हिर्दे विच अभी लाशा करदा सी होन शीरी अनांदपुर सहावल चलाँगा राजा किरपाल के टोची है ते पी इमचंद ए जोवी होना नाल मेल करदा सी उसनों आदर नाल पास रख दे ते गुरु जी नल चगड़े दी गल दस देहन सारी सेना इकठी करके शीरी अनांदपुर सहाव गुरु जी दे पास होना चोंदा है संग अरिशनाल वड़ा युद करना चोंदा है कहनदा है जेत लमागा जा मारया जावागा सैना दा बहुत वड़ा जोर देांगा जे आके मिल पैनगे ता बहुत तान लमागा दिलावर खाने अपना पुतर पे जैसी जीना तो मूरक डर के वापस चला गया उस कारण होन मैं चाड़के आया हां बहुत वड़ा दाले कठा करके नाल पे जा है जा तक मैं शिरियनांदपुर साहब नहीं मारागा ता तक हट के जाना बनदा नहीं है इस तरह गेंड़ गेंड़ के माने विच त्यारी करदा सी प्रती दन बहुत दाले कठा करदा सी परवना दिया सारी इंस किमा फेल होगी हैं गुरु जी जी अगे किसे दिये कना चली इस परकार शिरियनांदपुर साहब दी कथा होई दिवान नांचंद बड़ी द्रिड़ता कर रहा सी सारी सेनाई कठी करके रख ली कोड़या ते सवार होके चारे पासे फिर दे सन इना ने गुरु जी नाल कई योद कीते एस योद बारे सारा हाल गुर्गोविन सेंग जी ने बचेतर नाटक वेच लिखया है गुरु जी दे सत स्वारवी नाल लड़ रहे सन जीना विच संक्तिया सेंग रणखेतर वेच शहीद हो गया हुसैनी ने वड़ा योद कीता लड़दा होया हो थी मारे गया फिर बलवान किरपाल कटोचिया जिसने वड़ा उदम कीता उसनों भी रणखेतर वेच मार लेया जिस दा किरपाल नाल सेर कड़ देता हुसैनी तो वखरे एह तेन सूरबीर सरदार राजा किरपाल हिम्मत अते किम्मत जाद मारे गए ताद किरपाल कटोचिया नो मर्या वेक के गुपाल ने परसन होके विशाल जित पराप्त की थी फिर फते दा नगारा बहुत उची वाज उठया वेरी दा दल बेन मारें ही पाचलया साथगुर जी उते वेरी चड़ के ओना चौदा सी ते शीरी अनंदपुर साहब नू छड़ बोना चौदा सी बहुत वड़ा लशकरी कठा करके लियाई सान करता पुर्ख ने ओना नो त्रोंथ ही मार दता इस परकार वेरी यां ते जित प्राप्त करके कल की तर पाश्या ने बहुत अनंतार्ण कीता सेवकान नो बचाके वेरी यां दनाश कीता फिर माग महीने दा पिशला पाखाया एतवार वाले देंडने बहुत शोबा पाई एकमदी थेत दिया जद दो कड़ियां रह गईयां तद माता जीतो जीदे ग्रै स्पुत्तर ने जनम लेया सेवा करें योग दाईयां ने जद सोनेयां तब परसन होके बहुत उत्शायत होईयां फिर सारे खुश्यां दे वाजे वाज उठे तोपांते बंदुकां आद बहुत शल्खां चलियां खुसरे आके दो हथा नाड तालियां बज़ोंदे सन तो ओलते तलियां बहुत वाईदियां सन गा़ के नच के पौटनी लेंदे सन ताल मला के कुंगरां दीय वाईणाड रुलां दे सन शिरी सत्गरुजी ने फिर बालग दे नाम बरे विचार किती वेरी दा सारा दल दूर ही टाल दता पाव हमला करना है हुसेनी नो दूरों ही टाल दता सी ते किसे होर ने ही उसनों मार देता सी इस तरह नाम जोरावर सिंग उचारन कीता ये सुन के परवार बहुत परसान होया गुरु जी दे तेनस पुत्रानों वेख्या दोस पुत्र वेडे विच बड़े परसान होके फिर दे सन जाद पाई दे सन ता गैन याने खड़कन दी सुन्दर वाय उट दी सी शीरिय अजीर सिंग जी कोड़े दी सवारी करदे सन सारे सेवकाँ दा फिर अकाठ धुम्दा सी ओसत्रां ही सहब जादा जू जार सिंग जी दा मुक बहुत सुंदर सी औह कारवेच बार अंदर फिर दे सन फिर सहवजादा जोरावर सिंग नू बहुत दुलार दे सन दाई तेखी डामा गोदी वे चोकलन दे सन अनेका रंगा दे वस्तर बनाओ दे सन गोटा चमकदा है जिस दी चमक चेतनू कोंदी है तिन्ना दे स्रीर वाद रहे हन माननो तेन परकारदिया अगनिया दखाई देंडिया हन आपने सिखानू सोख देन वास्ते तुरका रूपी ब्रेच दी जाडनू साडन गे रंखेतर वेच बड़े बलवान योदे होन गे प्रान तजन तक मानवेच तीरह होवेगा गुरू जी देस पुत्तर होन बंदना योग हन सेख परवार सब लोग औना आगे सेर्नमों दे हन माता गुजरी जी औना नाल बहुत प्यार कर दे हन ओ आपने पोत्यां दी चंगी तरह पालना कर दे हन औना नो इकठ्या करके आपने पास बठों दे हन ते परचा के पोजन छिकों दे हन पर सांग सुनो दे होई होई हैं अनेग पुलना चुका दिखे मां बख्षणी जी दासनों आग्या देओ वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फते